नमस्कार दोस्तों अवेजिंग पॉइंट में आपका बहुत-बहुत स्वागत है आज मैं आपको ले के चल रहा हूँ सेखा जील पक्षी बिहार अलीगड़ दोस्तों काफी बड़ा पक्षी बिहार है यहां पर बहुत-बहुत दूर से नईनी तरह के पक्षी आते हैं दोस्तों यह अलीगड़ के पन्याटी से लगभग 5 किलोमीटर दूर है दोस्तों यह अंदर से काफी बड़ा है बहुत सारे पक्षी इसमें आते हैं चारों तरफ हरे भरे पेड़ों से घिरा हुआ है तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं प्रेस दा सब्सक्राइब बटन एंड प्रेस बेल आइकन फॉर लिटेस्ट वीडियोज दोस्तों जब आप अलीगड के पुराने बस स्टेंड से जीटी रोड पर एटा की तरफ चलेंगे तो आपको अलीगड से निकल के पनहेंटी से बाएं हाथ की तरफ मुड़ना है और जो रोड जा रहा है उस पे लगभग 5 किलो मिटर आगे सेखा जील पक्ची बिहार आपको मिलेगा दोस्तों यहाँ पर आप रेट लिक्स देख सकते हैं भारतिय नागरेक के लिए 30 रुपे हैं और पार्किंग के लिए अगर बाएक की है तो 20 रुपे हैं और आप पढ़ लीजेगा इसी लिस्ट में सब कुछ दे रखा है तो दोस्तों अब हम अंदर आ चुके हैं जैसे ही आप गेट से अंदर गुसोगे यहाँ पर बहुत से पक्चियों की तस्वीर बनी हुई हैं और उनके उपर उनके नाम लिखिये हुए हैं आप इन्हें पढ़ सकते हो बहुत सारे पक्ची यहाँ पर आती हैं काफी सुन्दर न जा रहा है जब आप अंदर गुसोगे गुसते ही आपको राइट हैंड साइट पर बच्चों के खिलने के लिए एक पार्क है यहाँ पर बच्चे आके खिल सकते हैं आप देख सकते हैं बहुत तरह का यहाँ पर सामान लगा हुआ है उनके खिलने के तो दो रास्ते जाते हैं एक दाइं तरफ एक बाइं तरफ आप जो है अगर दाइं तरफ जाते हैं तो लोट के बाइं तरफ आ जाएंगे और आप बाइं तरफ जाते हैं तो लोट के दाइं तरफ आ जाते हैं तो लोट के दाइं तरफ आ जाते हैं तो लोट के दाइं तरफ और बहुती शांदा नजारा आपको देखिए यह देखिए बाएं तरफ का रास्ता है यहां से भी अगर आप घुमके जाएंगे वापस दाइं तरफ आजाएंगे आपको यहां पर बहुत सारी पक्षियों की तस्वीरें मिलेंगी जिन पर उनका नाम लिखा हुआ है यह देखिए वाच्टावर यहां से पूलकुर से आप देखेंगे तो आपको पूरी जील का नजारा बहुती शांदार बहुती जब गेट से चलके आप सीधे सामने जाते हैं तो यहां से आप पूरी जील का नजारा देख सकाएंगे यहां आपके बैठने के लिए भी जबस्ता है अच्छी और यहां ही से आपको जील लिखाई देखेंगे यह देखिए सामने जील लिखाई दे रही है अभी पानी थोड़ा कम है जब पानी ज्यादा होता है तो यह और उपर तक आ जाता है पानी यह देखिए सामने जील है जहां पर अभी भी काफी पक्छी है पानी ज्यादा नहीं है फिर भी पक्छी है इस समय जाड़े का मोसम है इस वएशे अभी पानी ज्यादा नहीं है पानी काफी सुख चुका है लेकिन पक्छी अभी भी काफी है तो आप यहां पर जब आएंगे तो आपको यह नजारा बहुती शानता देखेगा तो दोस्तों जील का और नजारा देखिए जील कैसी है जील के आसपास का नजारा कैसा है आएंगे तो देखते रहें सेखा जील पक्छी विहार तो आपिए झाल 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 झाल